हेलो भाई लो क्या हल चाल स्वागत आप से विगाय कोड़ने वीडियो में तो जैसे कि फिलाल बीजमाय में एफ 5 रोयल पास चल रहा है और इसे के साथ साथ उसके वीक 2 के मिशन भी आ चुके हैं जिसके उपर लाया हूं में यहाली हैल्पिंग वीडियो तो इसमें मैं बता समझ में यहाएल्ड में तो मैं बताएक हैं सबसे पहले आपको कि जाना है महा पे अ capital करने वाले option पर जाना है जिसमें आपको दो मोड दिखेंगे रैंक्ट kaarm तो सबसे पहले तो यह question आता है कि कौन से mode में आपको match खेलना है तो जैसे कि यहां पर लिखा हुआ है in classic mode इसका मतलब है आपको ध्यान रखना है कि आप सिर्फ classic mode में ही match लगाओ वर्णा यह वाला mission complete नहीं होगा जिसका मतलब है आप ranked और unranked दोनों में ही matches खेल सकते हो अब यहाँ पर बात आती है कि आपको कौन सा map लगाना है तो map के लिए आपको सबसे पहले देखना है कि mission में कोई map का नाम तो नहीं लिखावा क्योंकि यहाँ पर ही mission में बता दिया जाएगा कि आपको कौन से map में complete करना है अगर नहीं बताया जा रहा है तो आप कोई सा भी map लगा सकते हो classic mode के अंदर चाहिए वो एरेंगल, मिरमार, सैनोक, विकेंडी या कोई सा भी map हो बट यहाँ पर condition यह आती है कि आप classic mode के अंदर आने वाला ही एक map लगाओ तो मैंने यहाँ पर लगा लिया है रेंगल वाला map वो भी shadow force mode के अंदर अब आपको plane में अंटर होते ही किसी भी location पर उता जाना है जैसे मैं यहाँ पर hot drop कर रहा हूं तो जरूरी नहीं है कि आप भी hot drop करो आप safe location पर उतर के भी यह mission complete कर सकते हो बस आपको क्या करना है उतरते ही जल्दी से gun ले लेनी है और फिर आपको गाड़ी से bots जूणने है तो bots आपको गेम की शुरुवात में इसली वैसी मिल जाएंगे और फिर इनको head का damage देना है और finish भी वैसी करना है जैसे कि mission में लिखावा है और जो आप किसी भी bot या फिर enemy को kill करो तो kill feed पे कुछ ऐसा sign आना चाहिए target वाला या फिर finished by headshot करके ऐसा कुछ आना चाहिए तब ही आपका ये kill इस वाले mission के लिए माना जाएगा और अगर आप नॉर्मली खिल के mission पूरा कर रहे हैं तो आपको try करना है कि आप enemy के head पे aim रखो जिससे की वो knock भी headshot से हो और फिर finish करते टाइम जायद है नक्खो कि उसके head पे aim रखना है यगी knock तो आप body damage से भी कर दोगे चलेगा अगर अगर आपने finish कर दिया body damage दे करके तो आपका kill count नहीं होगा mission में इसलिए आपको किसी को भी finish करते time head पे aim रखना है जिससे की headshot वाला ही kill है और जैसे की mission में लिखावा है आपको total 10 kill करना है और यह जरूर नहीं है कि आप यह single match में करो आपको यह 2-3 match में भी try कर सकते हो या फिर 4-5 match में या फिर जितने match आओ उतने में mission complete कर सकते हो आप तो मैंने आप पर ऐसे 10 kill कर लिया है और हम चेक कर लिता है mission में जाकरके कि हमारा mission complete हुआ है या नहीं तो जैसे week 2 वाली mission में जाके देखेंगे तो हमें यह वाला mission उपर की तरफ तो दिखेंगा ही नहीं और जैसे थोड़ा सा scroll up करेंगे तो आपको यह थोड़ा नीचे की जिसमें इसके सामने collected लिखा हुआ रहा है तो इसका मतलब हमारा mission हो गया है complete और ऐसे आपका mission भी complete हो जाएगा बिल्कुल easily तो अगर यह वीडियो आपके लिए informative है इस वीडियो को like कर दो और चैनल को subscribe भी कर दो साथ में जिससे कि आगे ऐसी और helping videos में लाता रहूँ तो मि थाय kuisब कॉपी तौबटी निया है there daylight भाइबाँ बसे है आओ जिससा कि हुआ है तो मैं ये भाइबाई कि वें खुला है बो भाइबाइबाण है डिया है soot